Hey all welcome back this is me Monica Sharma and welcome to MS BioAcademy और आज हम बात करेंगे chi square test के बारे में। अब chi square test होता क्या है? ये बेसिकली एक स्टैटिस्टिकल टेस्ट है और ये किस लिए यूज़ करते हैं? ये हम यूज़ करते हैं टेस्ट करने के लिए कि अगर हमारे कोई भी हमने कोई एक्सपेरिमेंट किया या कोई एक्सपेरिमेंटल डेटा हमने प्रेजेंट किया है तो वो एक्सपेरिमेंटल डेटा जो है वो कितना डेविएट कर रहा है ऑब्जर्व्ड उसकी ऑब्जर्व्ड वैल्यू और एक्सपेक्टेड वैल्यू जो है वो कितनी डेविएट कर रही है, ये देखने के लिए हम chi square test करते हैं राइट तो ये बहुत ही असेंशियल है क्योंकि कई बार हमारे एक्सपेरिमेंटल एरर्स हो जाते हैं तो अगर हमने कोई हाइपोथेसिस दी है तो वो हाइपोथेसिस हमें एक्सेप्ट करनी चाहिए या हमें रिजेक्ट करनी चाहिए डिपेंडिंग ऑन कि ऑब्जर्व्ड वैल्यू क्या है और एक्सपेक्टेड वैल्यू क्या है। उनको कैलकुलेट करके हम chi square test करके ये पता कर सकते हैं कि येस हमें वो हाइपोथेसिस एक्सेप्ट करनी है कि रिजेक्ट करनी है। तो यही होता है chi square test. अब इसका एक फॉर्मूला होता है chi square test का, तो वो फॉर्मूला क्या है, काई स्क्वायर, राइट, ये एक सिंबल होता है काई स्क्वायर, और इसका फॉर्मूला होता है summation of observed value minus expected value का square divided by expected value. ये होता है हमारा जो chi square test के अंदर जो हम कैलकुलेशन यूज़ करते हैं वो ये यूज़ करते हैं। तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे और हम बात करेंगे Degree of freedom के बारे में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम आज डिस्कस करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में, तो बने रहिए और सब्सक्राइब करिए MS BioAcademy को अगर आपने नहीं किया, और please do share this video more and more ताकि बाकी लोगों को भी हेल्प मिले इस पर्टिकुलर वीडियो से। तो कमिंग बैक here, तो एक क्वेश्चन ले लेते हैं हम, राइट, और ये genetics का क्वेश्चन है और genetics में ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जिसमें हमें chi square test के बेसिस पे बताना पड़ता है कि अगर क्वेश्चन में पूछा है कि क्या वो हमारा जो हाइपोथेसिस है या जो हमारी ऑब्जर्व्ड वैल्यू है वो कितना सिमिलर है या सिग्निफिकेंटली डिफरेंट है हमारी एक्सपेक्टेड वैल्यू से, राइट। तो फॉर एग्जांपल एक हमने मेंडल का एक्सपेरिमेंट ले लेते हैं जिसमें मेंडल ने राउंड और रिंकल सीड्स लिए थे, करेक्ट। तो राउंड और रिंकल सीड्स कुछ भी ले सकते हो आप, एग्जांपल टॉल और ड्वार्फ भी ले सकते हो। यहाँ पे मैं राउंड और रिंकल ले रही हूँ, ऑलराइट। तो हमें पता है मेंडल के एक्सपेरिमेंट के थ्रू कि राउंड जो होता है वो डोमिनेंट अलील करेक्टरिस्टिक शो करता है और रिंकल जो है वो रिसेसिव अलील करेक्टरिस्टिक है, राइट। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि अगर क्रॉस हो रहा है दो हेटेरोजाइगस फॉर्म के अंदर, तो जो ऑफस्प्रिंग के जो चांसेस हैं होने के जितने बनने चाहिए कि राउंड कितने बनने चाहिए और रिंकल कितने बनने चाहिए। मान लो मैंने बोला कि राउंड जो हैं वो बन रहे हैं, राउंड सीड्स जो बन रहे हैं वो ट्वेंटी बन रहे हैं और रिंकल जो बन रहे हैं वो बन रहे हैं हमारे थर्टी, राइट। तो अब आपको ये कैलकुलेट करना है ये कितना करेक्ट है, ओके। तो हम क्या करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए, हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो हमें ये पता है कि पनेट स्क्वायर बना लो आप, राइट। और पनेट स्क्वायर से हम पता कर लेते हैं पहले कि कितनी probability होगी हमारे ये राउंड और रिंकल आने की। तो R R R small R R small R small R small R, correct. तो राउंड आने की कितनी प्रोबेबिलिटी है? राउंड हमें पता है कैपिटल आर कैपिटल आर भी फिनोटाइप क्या देगा हमें? राउंड ही देगा। All right, capital R small R हमें क्या देगा? वो भी राउंड ही देगा। लेकिन स्मॉल आर स्मॉल आर क्या देगा? क्योंकि दोनों ही रिसेसिव अलील है तो ये हमें रिंकल सीड देगी। ओके, तो दैट मीन्स हम क्या बोल सकते हैं, one two three out of four, three by four chance हमारे क्या हो रहे हैं, हमारे राउंड सीड्स होने के हो रहे हैं। ऑल राइट, और out of four only one is one by four, that means one by four probability कितनी हो रही है हमारी रिंकल्ड होने की होती है। करेक्ट, ये हमें पता है। ओके, तो अब हम कैलकुलेट करते हैं। हमें ये ऑब्जर्व्ड वैल्यू थी हमारी, ये ऑब्जर्व थी। ओके, तो हम एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं, ये तो ऑब्जर्व थी, लेकिन हमने जो एक्सपेरिमेंट करके ये हमने कैलकुलेट करके पनेट स्क्वायर बना के जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि थ्री बाय फोर राउंड होने चाहिए और वन बाय फोर रिंकल्ड होने चाहिए। आउट ऑफ किस में से, ये जो टोटल नंबर ऑफ सीड्स हमें दिए हैं, तो टोटल नंबर ऑफ सीड्स हम पता कर सकते हैं, ट्वेंटी प्लस थर्टी फिफ्टी हो गए, राइट। तो टोटल हमारे पास फिफ्टी हैं, तो दैट मीन्स राउंड के कितने हो जाएंगे हमारे पास, क्योंकि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं थ्री बाय फोर राउंड होने चाहिए, तो three by four multiply by fifty calculate कर लीजिए आप। ऐसे ही रिंकल के कैलकुलेट कर लीजिए आप, रिंकल के कितने हो जाएंगे, one by four divide multiply by fifty, right. तो ये हमारे पास आ जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। ओके, अब हमें क्या करना है, अब एक चीज़ आप याद रखिए, ये यहाँ पे मैं एक टेबल बना देती हूँ, आप इसी तरीके से इसको सॉल्व करा कीजिए हमेशा। इस कॉलम में आपको क्या लिखना है, ऑब्जर्व्ड वैल्यू लिखनी है। इस कॉलम में आपको एक्सपेक्टेड वैल्यू लिखनी है। इस कॉलम में आपको क्या लिखना है, ऑब्जर्व्ड माइनस एक्सपेक्टेड लिखना है, ठीक है। ये वाला जो हमने फॉर्म बनाया है chi square test के अंदर। ओके, और एक में आप ऑब्जर्व्ड माइनस ई का होल स्क्वायर कर दीजिए, तो इजी होगा आपको काई स्क्वायर की कैलकुलेशन करने में। नेक्स्ट हम क्या बनाएंगे, नेक्स्ट हम बनाएंगे ओ माइनस ई का whole square divided by E. Okay, तो ये कैलकुलेट करना है हमें, ये वाला फाइनल। ओके, और यहाँ पे हम डाल देते हैं क्योंकि हमारा राउंड सीड्स का है और एक हमारा रिंकल्ड है, तो रिंकल्ड राउंड की ऑब्जर्व्ड वैल्यू थी हमारी ट्वेंटी, रिंकल्ड की थी हमारी थर्टी, तो ये हो गई। एक्सपेक्टेड हमारे कितने आए, एक्सपेक्टेड राउंड की आ गई हमारी थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और रिंकल की आ गई ट्वेल्व पॉइंट फाइव। इनका आप माइनस कर लीजिए इन दोनों को, expect observed minus That means 20 minus thirty seven point five आप करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस सेवनटीन पॉइंट फाइव के। सिमिलरली यहाँ पे भी आप 30 माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव करोगे तो यहाँ पे भी 7.5 आ जाएगा। ऑलराइट, अब इसका स्क्वायर रूट निकालिए, आप 17.5 का स्क्वायर करिए, स्क्वायर निकालिए, sorry not square root, okay. तो 17.5 मल्टीप्लाई बाय 17.5 कर दीजिए दोनों जगह, तो हमें आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे मैं यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं कर रही हूँ, वो आप कर लीजिएगा। 17.5 स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक्सपेक्टेड की क्या वैल्यू थी, एक्सपेक्टेड यहाँ पे आप 37.5 कर दीजिए, और इस वाले केस में आप क्या कर देंगे, अगेन 17.5 का होल स्क्वायर पॉइंट है ये, ओके, डिवाइडेड बाय हमारा 12.5। एक्सपेक्टेड यहाँ पे कितना है रिंकल का, 12.5 है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे इन दोनों इक्वेशंस को, तो जो भी आपका रिजल्ट आता है, ओके, वो आप कैलकुलेशन कर लीजिए। लेट्स सपोज यहाँ पे ये आया x और ये आ गया y, राइट। तो अब ये जो भी रिजल्ट आया आपको, आपको क्या करना है, इसको सिंपली हमें काई स्क्वायर निकालना है। अब काई स्क्वायर क्या होता है, काई स्क्वायर कैसे निकालते हैं, काई स्क्वायर हमने बोला समेशन ऑफ ये, ये वैल्यू, ये वैल्यू तो हमारी निकल गई यहाँ पे, तो हमें सम करना है इन दोनों का, इस वैल्यू का, इस वैल्यू का, राउंड और रिंकल का। तो सिंपल सम कर दीजिए, x प्लस वाई कर दीजिए, वो आपको मिल जाएगा आपकी काई स्क्वायर की वैल्यू। ऑलराइट, तो ये आ गई आपकी काई स्क्वायर की वैल्यू। अब यहाँ पे अब नेक्स्ट क्या करेंगे, सो, अब हमें क्या करना है, अब जब हमारी काई स्क्वायर वैल्यू आ गई, अब उसके बाद क्या करना है, अब हमें ये पर्टिकुलर चार्ट को रेफर करना होगा, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर चार्ट एक्चुअली है क्या, यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिखा हुआ है Degree of freedom. तो ये Degree of freedom है 1 2 3 4 5 6 और पूरे 60 तक ये दिखा रखी है, राइट। और यहाँ पे ये जो ऊपर वाली जो वैल्यू है, जो बोल्ड लेटर्स में लिखी हुई है, ये कहलाती है हमारी probability वैल्यू, ओके। तो probability वैल्यू ये हो गई, और ये जो नीचे जो वैल्यूज़ हैं जो हर Degree of freedom के आगे है, जैसे 1 के सामने आपको ये वैल्यूज़ दिख रही हैं सारी की सारी, ठीक है, तो ये कहलाती है हमारी काई स्क्वायर वैल्यू, राइट। अब हमारा जो भी काई स्क्वायर वैल्यू आया था, लेट सपोज ये जो हमने अभी क्वेश्चन किया उसके अंदर लेट सपोज हमारी जो काई स्क्वायर की वैल्यू है वो आई 0.34, लेट सपोज, ठीक है, हम सपोज करें, आप कैलकुलेशन कर लीजिएगा और फाइंड आउट कर लीजिएगा। तो 0.34 अगर हमारी आती है और हमारा Degree of freedom हमें पहले पता करना होगा क्या है। तो Degree of freedom कैसे कैलकुलेट करते हैं, Degree of freedom होता है कैलकुलेशन n माइनस वन। एन का मतलब है कितने हमारे डेटा सेट प्रेजेंट हैं। तो हमने अभी देखा था हमारे कितने थे, राउंड और रिंकल दो ही है हमारे पास, ठीक है, दो ही चीज़ें ली हमने, राउंड और wrinkle, that means 2 minus 1, right. तो यहाँ पे हमारा Degree of freedom हो जाएगा 1। तो हमें सिर्फ कहाँ पे देखना है, कौन सी रो देखनी है, सिर्फ 1 Degree of freedom वाले, तो सिर्फ इस वाले पर्टिकुलर रो को ही हम देखेंगे, ठीक है। और ऊपर हमें ये देखना ही है हमारी probability वैल्यू को। probability वैल्यू का क्या सिग्निफिकेंस है वो भी देख लीजिए पहले, फिर इजी होगा समझना।
ये, ये रूल है कि अगर प्रोबेबिलिटी की वैल्यू लेस देन 0.05 है, राइट, अगर 0.05 से कम आ रही है देन क्या करेंगे हम, उसे रिजेक्ट कर देते हैं उस पर्टिकुलर हाइपोथेसिस को, ठीक है। और अगर वो ग्रेटर देन 0.05 आ रही है प्रोबेबिलिटी की वैल्यू, ठीक है, ग्रेटर देन 0.05 आ रही है अगर प्रोबेबिलिटी की वैल्यू, तो हम उसे एक्सेप्ट करेंगे। ओके, मतलब क्या मतलब हुआ इसका, एक्सेप्ट करेंगे मतलब ग्रेटर देन 0.05 अगर प्रोबेबिलिटी की वैल्यू आ रही हो, अ, 0.05 से ज़्यादा, दैट मीन्स कोई डिफरेंस नहीं है हमारे ऑब्जर्व्ड और एक्सपेक्टेड के अंदर, ऑलमोस्ट सिमिलर ही हमारी जो एक्सपेरिमेंटल डेटा आया है वो करेक्ट आया है, तो इसलिए हम उस हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है तो हम उसे रिजेक्ट कर देते हैं। अब ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये यहाँ पे ये टेबल के थ्रू ही कैलकुलेट करते हैं। तो पहले हमने Degree of freedom पता कर लिया, chi square की वैल्यू हमें पता है, मान लो 0.34 हमारी आ गई कैलकुलेट करके, जो हमने किया अभी chi square का फॉर्मूला यूज़ करके, राइट। अब हम क्या करेंगे, इस टेबल के अंदर चेक करेंगे कि ये 0.34 Degree of freedom 1 के रो में कहाँ लाई करता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो 0.455 है और 0.102 इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है ये 0.34, करेक्ट। और यहाँ पे आप ऊपर देखिए इसका प्रोबेबिलिटी क्या हो रहा है, 0.75 से 0.75 से 0.50 के बीच में है, करेक्ट, ओके। तो, अ, आप एवरेज निकाल लो इसका, कुछ भी, लेट्स सपोज हम अगर इसको ले लेते हैं 0.6 ले लो आप, ठीक है। तो इतना अगर हमारा प्रोबेबिलिटी आ रहा है तो दैट मीन्स ये क्या है, ये हमारा ग्रेटर देन 0.05 आ रहा है, 0.05 से ज़्यादा आ रहा है, तो हम इसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, राइट। तो इस तरीके से आपको कैलकुलेट करना होता है सिग्निफिकेंस या नॉन सिग्निफिकेंस जो है हमारे पर्टिकुलर कोई भी एक एक्सपेरिमेंट के अंदर। ये होता है chi square test. So I hope आ गया होगा आपको समझ में। Uh, please do share it and like and comment. Thank you so much for watching. Bye for now.